नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का RAS BaBa पर। आप लोग ट्रेडिशनल लेक्चर्स को देख देख कर काफी बोरियत जो है वो फील कर चुके हैं। मेरा ये मानना है कि इस चैनल के लिए ये करंट अफेयर के जो सेक्शंस हैं वो काफी इंपॉर्टेंट रहेंगे और मैं अब हमेशा आप लोगों के लिए करंट अफेयर्स के बेहतरीन सेशंस जो है वो लाता रहूंगा। हमारे जितने भी बैच है वो यूं की यूं चलते रहेंगे, उसमें कोई भी इंटरप्शन नहीं होगा। हमारे ऐप के ऊपर ऑलरेडी क्लासेस चल रही हैं, लाइव क्लासेस चल रही हैं, आप लोग उनको ज्वाइन कर सकते हैं, उनके अंदर कोई भी इंटरप्शन नहीं है। लेकिन अब इस चैनल के ऊपर हम लोग वीडियो वाले सेक्शन के अंदर करंट अफेयर के बेहतरीन लेक्चर्स आप लोग के सामने लेकर आएंगे। आप लोग कह सकते हैं कि हम लोग हर किसी टॉपिक पर बात करेंगे जो कि इंटरनेशनल, नेशनल या फिर स्टेट के लिए बहुत महत्वपूर्ण होंगे। आज मैं आप लोगों से एक बहुत गहरी बात करना चाहूंगा। विद्यार्थी वर्ग अक्सर उन चैनल्स से दूर हटने की कोशिश करते हैं जहां पर अगर कुछ दिन अगर टीचर मान लीजिए कि किसी भी कारणवश अगर मान लीजिए कि बीमार पड़ चुके हैं, कारण जानना तो बहुत दूर की बात है कि आखिर आखिरकार टीचर की क्लास क्यों नहीं हो रही है, ये कारण जानना तो बहुत दूर की बात है। यहां तक कि बहुत से विद्यार्थी जो है वो चैनल को अनसब्सक्राइब कर देते हैं। इससे मैं नाराज नहीं हूं, मैं उनको सही मानता हूं, क्योंकि अगर किसी टीचर की क्लास नहीं हो रही तो वो जरूर उसको अनसब्सक्राइब करते हैं। लेकिन इस चैनल के ऊपर जिसपे आपको हमेशा कंटेंट जो है वो मिलता आया है और आगे मिलता भी रहेगा, हम लोग आज से करंट अफेयर के डेली कुछ सेशंस, इंपॉर्टेंट सेशंस आप लोगों के लिए लेकर आएंगे, जिसको सुनकर पढ़कर आप लोग अपडेट रहेंगे। तो आज हम लोग जिस टॉपिक के बारे में बात करने वाले हैं वो टॉपिक है कि ईरान और इजराइल रिसेंटली एक वॉर के अंदर हाल ही में जुड़ चुके हैं, लेकिन ये वॉर शुरुआत कहां से हुई है और आज क्या स्थितियां बनी हुई हैं, चलिए शुरुआत करते हैं आज के लेक्चर की। रिसेंटली आप लोगों ने कुछ अपडेट्स देखी होंगी कि ईरान ने इजराइल के ऊपर अटैक किया और ईरान ने कई ड्रोन से, कई मिसाइल से हमले किए। यह बताया जाता है कि अब तक 331 मिसाइल्स जो हैं वो ईरान ने इजराइल के ऊपर दागी। लेकिन ताजुब की बात यह है कि ईरान को पहले से ही यह पता था कि इजराइल का जो आयरन डोम सिस्टम है वो उन मिसाइल्स को इंटरसेप्ट कर लेगा और कहीं पर भी वो इजराइल के अंदर अटैक नहीं कर पाएंगे। ईरान को पहले से ही पता था, लेकिन फिर भी ईरान ने अपने ही नागरिकों को कहीं ना कहीं संतुष्ट करने के लिए ये अटैक जो है वो किया। लेकिन आखिरकार ईरान के जो नागरिक हैं, ईरान को नागरिकों को संतुष्ट करना इतना जरूरी क्यों था? पहली बात तो यह है, ईरान के अंदर सेना की एक टुकड़ी काम करती है, जैसे भारत के अंदर है बीएसएफ, एसएसबी, आईटीबीपी, जो कि हमारी सीमाओं की सुरक्षा करती है। वैसे ही लगभग दो लाख के आसपास में ईरान के अंदर रिवोल्यूशनरी गार्ड है, ईरानियन रिवोल्यूशनरी गार्ड, जो कि ईरान के अंदर ईरान की सीमाओं की रक्षा करते हैं। उसका हेड है सुलेमानी। उसको 2021 के अंदर अमेरिका के द्वारा मार गिराया गया था और उसके अंदर इजराइल की जो मोसाद इंटेलिजेंस एजेंसी है उसने काफी हेल्प की थी। तब से लेकर ईरान के पैर के अंदर एक कांटा चुभा हुआ था। वो अपने नागरिकों को जवाब देना चाह रहे थे कि हम भी इतने जो है वो कमजोर नहीं हैं, लेकिन कोई मौका नहीं मिल पा रहा था। हाल ही में इजराइल ने एक मौका दिया। इजराइल ने 1 अप्रैल 2024 को सीरिया के अंदर घुसकर ईरान की जो कॉन्सुलेट है वहाँ पर 13 जो कमांडर थे ईरान के सीरिया के अंदर उनको मार गिराया एयर स्ट्राइक करके। कॉन्सुलेट क्या होता है? हम लोग कहते हैं कि जहाँ से इकोनॉमिक एक्टिविटीज को कंट्रोल किया जाता है किसी दूसरे देश के अंदर, उसको हम लोग कहते हैं कॉन्सुलेट हम लोग कहते हैं। जैसे ब्रिटेन के जितने भी उपनिवेश हुए हैं, जो ब्रिटेन की कॉमनवेल्थ कंट्रीज हैं उनको हम लोग कॉमनवेल्थ कंट्रीज कहते हैं। वहाँ इन कॉमनवेल्थ कंट्रीज के अंदर जहाँ जहाँ एक दूसरे के दूतावास बने हुए हैं, इनको हम लोग कहते हैं कि ये हाई कमिश्नर्स हैं। जैसे भारत का हाई कमिश्नर पाकिस्तान के अंदर है, पाकिस्तान का भारत के अंदर है, क्योंकि दोनों ही ये देश जो है वो ब्रिटेन के गुलाम रहे हैं, कॉलोनाइज कंट्री रहे हैं। तो जब ईरान के कॉन्सुलेट पर हमला किया गया तो फिर ईरान ने ये सोचा कि मुझे जो है वो इसका retaliate करना है। तो ईरान ने फिर अटैक करना शुरू किया इजराइल के ऊपर और 13 अप्रैल के दिन 13 अप्रैल के दिन इजराइल के आसमान में कुछ ऐसे नजारे जो है वो दिखाई दिए जैसे हमारे यहाँ पर दिवाली के पटाखे जो है रॉकेट वो आसमान के अंदर दिखाई देते हैं। ये जो आप लोग देख रहे हैं ये ड्रोन से हमला हो रहा है इजराइल के ऊपर, लेकिन कहीं ना कहीं बीच में चिंगारियाँ दिखाई दे रही हैं। ये चिंगारियाँ वो उसी चीज की हैं जो कि आयरन डोम ने जो मिसाइल छोड़ी थी उसको इंटरसेप्ट करके हवा के अंदर ही खत्म कर दिया गया। बात करेंगे हम लोग आगे, लेकिन कुछ हमले की तस्वीरें मैं आप लोग को दिखा रहा हूँ। इंद्रधनुष से बने हुए हैं, ये कोई इंद्रधनुष की तस्वीरें नहीं है, ये बेसिकली जो ईरान ने अटैक किया है इजराइल के ऊपर। लेकिन बात यह है कि क्या वाकई में बेंजामिन नेतन्याहू जो कि इजराइल के प्रधानमंत्री हैं वो क्या इसका जवाब नहीं देंगे? तो बेंजामिन नेतन्याहू उन्होंने कहा है कि रेडी रहे, वो अपने नागरिकों को, अपनी आर्मी को कह रहे हैं कि आप रेडी रहिए, तैयार रहिए, हम जो है वो अटैक करने वाले हैं किसके ऊपर? ईरान के ऊपर। लेकिन फिर भी ईरान अटैक नहीं कर रहा है। Iran fires 400 to 500 drones at Israel. Netanyahu urges citizens to follow direction direction in emergency. मतलब लगभग 400 से 500 ड्रोन्स अटैक जो हैं वो इजराइल के ऊपर हुए हैं, लेकिन वो कह रहे हैं अपने नागरिकों से कि आगे के निर्देश के लिए आप लोग तैयार रहिए, इमरजेंसी की जो भी सिचुएशन होगी उसमें हम लोग आपको इन्फॉर्म कर देंगे, ठीक है। फिर इसके बाद में ईरानियन जो रिटेलिएशन है, strike on Israel raises global concern. Basically ये ग्लोबल कंसर्न जो है वो बना हुआ है कि आखिरकार ईरान ने इजराइल के ऊपर इतना अचानक से अटैक क्यों कर दिया है। लेकिन बात यह है कि आखिरकार ये जो अटैक हुआ है, ये जो अटैक हुआ है तेहरान से इजराइल के अंदर, India calls for immediate de escalation. India ने कहा है कि हमारे जो नागरिक हैं वो इजराइल के अंदर भी हैं, हमारे नागरिक ईरान के अंदर भी हैं, हम चाहते हैं कि हम अपने नागरिकों को बचा लें। आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि ईरान के अंदर भारत के लगभग 4000 नागरिक हैं जो कि प्रवासी भारतीय वहां पर हैं, और जबकि लगभग 20,000 के आसपास इजराइल के अंदर रहते हैं। भारत का स्टैंड यह है कि हम अपने नागरिकों को बचाना चाहते हैं और इंडिया जो है वो उनके लिए भरसक प्रयास करेगा, और हम लोग ना तो इजराइल के पक्ष में है ना ईरान के पक्ष में है। हम लोग इजराइल के पक्ष में भी हैं और ईरान के पक्ष में भी है। मतलब ये क्या दोहरी बात कैसी? ईरान के अंदर आप लोग को पता है कि चाबहार पोर्ट जो है वो भारत के द्वारा विकसित किया गया है। इजराइल से हमारे जो डिफेंस जो ट्रीटीज हुई हैं, संधियां हुई हैं, उसके तहत भारत जो है वो इजराइल के साथ में अच्छे संबंध रखता है और हमको हमारे नागरिक को बचाना है। इसलिए भारत का जो स्टैंड है वो है नॉन अलाइंड, मतलब हम लोग किसी के भी पक्ष में नहीं है। हम लोग केवल ये चाहते हैं कि युद्ध जो है वो समाप्त हो और हम अपने नागरिकों को कहीं ना कहीं सेव कर लें, बचा लें। Israeli military strikes Hezbollah targets in Syria. तो रिसेंटली इजरायली मिलिट्री ने क्या किया था, स्ट्राइक किया था हजबुल्ला जो है उसको सीरिया के अंदर, और वहां पर तेरह कमांडर जो है उसको मार गिराया था। यहां पर आप लोग देखिए, यह है सीरिया, यहां पर यह है इजराइल, ऊपर है लेबनान, ईरान यहां पर है, और ईरान से ईरान की जो कॉन्सुलेट है वो सीरिया के अंदर है। और इजराइल ने क्या किया, यहीं पर एयर स्ट्राइक की थी और एक एयर स्ट्राइक करके एक अप्रैल को यहां पर तेरह कमांडरों को जो है वो जान से मार दिया था। और ईरान कह रहा था कि हम लोग इसका क्या लेंगे, बदला लेंगे। लेकिन जब इजराइल के ऊपर अटैक हुआ तो फिर एक फोन आया जो कि बाइडन का था बेंजामिन नेतन्याहू के लिए कि भाई देखिए ईरान ने तो अटैक कर दिया है, लेकिन आप retaliate नहीं करेंगे, वापस से जो है उसके ऊपर वार नहीं करेंगे। नेतन्याहू से फोन पर बात करते हुए बाइडन ने कहा कि अगर इजराइल ने ईरान पर जवाबी कार्रवाई की तो अमेरिका इसमें उसका साथ नहीं देगा। तो पहला प्रश्न तो यह है कि अमेरिका ने आखिरकार ऐसा इजराइल को कहा ही क्यों कि आप ईरान के ऊपर अटैक नहीं करेंगे। देखिए कई बार क्या होता है कि हम लोगों को अगर विश्व की व्यवस्थाओं को बनाए रखना है, बैलेंस की कंडीशन रखनी है, तो जो अब सिर उठा रहे हैं कहीं ना कहीं उनको बैठाने की जरूरत है। इजराइल भी उनमें से एक है। अमेरिका और वेस्टर्न कंट्रीज, यूरोपियन कंट्रीज को यह पता है कि इजराइल एक ऐसा देश है जो कि बहुत ताकतवर अब बन चुका है, ठीक है। तो ये जो वेस्टर्न कंट्रीज हैं इनको कहीं ना कहीं इजराइल की आवश्यकता पड़ेगी और इजराइल भी ये चाहता है कि ये वेस्टर्न कंट्रीज मेरा साथ दें, इसलिए वो यूएसए की बात भी मानेगा। इसीलिए वो रुका हुआ है कि कहीं ना कहीं अमेरिकी दबाव जो है वो बना हुआ है, इसलिए वो रुका हुआ है कि हम लोग ईरान के ऊपर अटैक नहीं करेंगे। और जो बाइडन ने फोन करके मना कर दिया कि ठीक है अभी अटैक मत कीजिए। अगर हम लोग बात करें कि यूएसए की जितनी भी आर्मी है वो कहां कहां तैनात है, तो कुवैत के अंदर तेरह हजार पांच सौ सैनिक तैनात है, इराक में 2500, सीरिया के अंदर 800 अमेरिकन सैनिक तैनात हैं, यूएई के अंदर 3500, कतर के अंदर 10,000, सऊदी के अंदर 2700, जॉर्डन में 3000, तुर्की के अंदर चौदह लेकिन आखिरकार अमेरिकी सैनिक यहाँ पर तैनात क्यों हैं? देखिए, आप लोगों को पता होगा NATO countries, NATO North Atlantic Treaty Organization, जिसकी स्थापना 1949 के अंदर अप्रैल में की गई थी, अप्रैल 1949 के अंदर इसकी स्थापना की गई थी नाटो की, और इसका जो हेडक्वार्टर है वो बेल्जियम की कैपिटल ब्रुसेल्स के अंदर है ना, वहाँ पर स्थित है। नाटो के जितने भी कंट्री पार्टनर्स हैं उनके अंदर वो बेसिकली एक सेना रखते हैं, जिसको हम लोग नाटो सेना कहते हैं। जब भी किसी देश पर आक्रमण होता है तो ये मानते हैं कि वो पूरे नाटो सदस्य के ऊपर आक्रमण हुआ है और सब मिलकर जो है उसका क्या करते हैं, retaliate करते हैं, उसका जवाब देते हैं, ठीक है ना। तो अमेरिका ने क्या कर रखा है, हर जगह अपने सैनिक जो है वो तैनात कर रखे हैं। Biden calling for G seven, Biden ने जी सेवन जो ग्रुप है इसको भी कॉल किया कि अब जो है हम लोग मीटिंग करेंगे और देखेंगे कि आखिरकार अब विश्व व्यवस्था में क्या हो सकता है, इजराइल को हम लोग कैसे डायरेक्ट करें। देखिए, इजराइल जो है, इजराइल के ऊपर अटैक तो हुआ है, लेकिन ईरान के पास में एक हार्मुज वाटर स्ट्रेट है। हार्मुज वाटर स्ट्रेट जो है, यहाँ से एक जहाज़ जो है वो गुजर रहा था, यहाँ से एक जहाज़ जो है गुजर रहा था। वो जहाज़ बेसिकली था ब्रिटेन का। यहाँ पर इस फोटो के अंदर आप लोग देख सकते हैं कि एक हेलीकॉप्टर जो है आपको उतरता हुआ नजर आ रहा है एक शिप के ऊपर। ये जो शिप है वो ब्रिटेन का है। देखिए, इसके अंदर चार पार्टिसिपेट है। ये जो शिप है वो यूके का है, ब्रिटेन का है। इसका जो ऑनर है, मतलब सबसे ज्यादा पैसा जो लगा हुआ है वो इजराइल के एक बहुत पैसे वाले पर्सन का लगा हुआ है। इसके साथ में ही इसके ऊपर फिलीपींस की जो क्रू है वो तैनात है, फिलीपींस के क्रू जो है वो तैनात है। लेकिन ये जहाज़ जा कहाँ पे रहा था, यूके से जा रहा था इंडिया के अंदर, और इंडिया के अंदर ये जहाज़ जा रहा था, बीच के अंदर ही ईरान के जो विद्रोही ग्रुप है उसने उसके ऊपर क्या कर दिया, वहाँ पर जो, जो सैनिक है वहाँ के, हम लोग कहते हैं कि जो विद्रोही हैं, उन्होंने क्या किया, उस जहाज़ के ऊपर लैंड किया और उस जहाज़ को अपने अंडर में ले लिया, उसको किडनैप कर लिया, एक तरीके से हाईजैक कर लिया। तो ईरान जो है वो हार्मुज वाटर स्ट्रेट को इस तरीके से जो है वो धीरे धीरे कैप्चर करता हुआ आ रहा है। टर्की, जिसका नाम अब तुर्की हो चुका है, टर्की ने यह कहा है कि वो अपने जो एयरबेस है उसका इस्तेमाल नहीं होने देगा। तो टर्की कह रहा है कि will not authorise any country to use use airbase to attack another country. मतलब वो सीधे तौर पर यूएसए को कह रहा है, कह रहा है, मतलब टर्की यूएसए कह रहा है। ध्यान रखिए, टर्की जो है वो भी नाटो का एक मेंबर है, टर्की जो है नाटो का मेंबर है, लेकिन वो इनडायरेक्टली यूएसए कह रहा है कि हम हमारे एयरबेस जो है इसको इस्तेमाल नहीं होने देंगे किसी दूसरी कंट्री के अटैक के लिए, क्योंकि तुर्की जो है वो अपने आप में अपने आप को एक नॉन अलाइंड कंट्री जो है वो दिखाना चाहता है कि देखो हम लोग कितना नॉन अलाइंड है।
ठीक है, यहाँ तक कि जॉर्डन ने यह भी कह दिया था, जॉर्डन जो देश है उसने कहा कि हम हमारे एयर स्पेस का इस्तेमाल नहीं होने देंगे, हमारे एयर स्पेस से कोई भी जहाज जो है वो नहीं गुजरना चाहिए, कोई भी मिसाइल्स वगैरह वहाँ से नहीं गुजरनी चाहिए। इसके बाद में इजराइल ने क्या कहा, इजराइल पर हमले के बाद ईरान ने कहा कि भाई हमने अपना बदला जो है वो लिया है, तुमने एक अप्रैल को हमारे ऊपर अटैक किया, हमने जो है आपके ऊपर अटैक कर दिया है, मामला बराबर है, ऑपरेशन एंड ईरान की तरफ से। लेकिन इजराइल कह रहा है कि भैया अभी तो जो है वो काम शुरू हुआ है, है ना, अभी तो जो है वो पिक्चर अभी बाकी है। तो ईरान ने यूएन चीफ एंटोनियो गुटेरस को लेटर लिखा और ईरान ने कहा कि वो मामले को और आगे नहीं बढ़ाना चाहता, मतलब ईरान बढ़ाना नहीं चाहता है, खत्म करो इसको। तेहरान ने कहा है कि उनका हमला सेल्फ डिफेंस के लिए किया गया था। तो ईरान का कहना यह है कि हमने तो सेल्फ डिफेंस के लिए किया था, पहले तुमने हमारे ऊपर हमला किया, हमने अपने बीच बचाव के अंदर अपने नागरिकों को सेटिस्फाई करने के लिए किया। लेकिन बेसिकली क्या है, जब 331 मिसाइलें दागी गई थी इजराइल के ऊपर, तो इजराइल के ऊपर केवल ही सात मिसाइल जाके गिरी थी। बैलिस्टिक मिसाइल, क्रूज मिसाइल, ये जो मिसाइल्स दागी गई थी, ड्रोन का हमला हुआ था, उसमें से केवल सात मिसाइल जाकर गिरी और वो भी वहाँ पर जाकर गिरी जहाँ पर भी कोई भी जनसंख्या नहीं रह रही थी। मतलब ईरान का जो हमला था वो पूरी तरीके से फैल था, लेकिन इजराइल ने सभी देशवासियों को यह बता दिया है कि देखिए इजराइल जो है कितना पावरफुल है, ईरान ने चाहे हमारे ऊपर क्यों ना अटैक किया हो, लेकिन हम लोग जो है उससे कहीं भी कहीं भी जो है कोई परेशान नहीं हुए। जितने भी लोग थे इजराइल के वो अपने अपने ऑफिसों के अंदर ज्यों के त्यों जो है वो जा रहे थे, उनको कोई फर्क नहीं पड़ रहा था। उनको पता था कि यार हमारे ऊपर आयरन डोम लगा हुआ है, वो इंटरसेप्ट करेगा मिसाइल को और हमारे ऊपर नहीं आने देगा। ईरान ने अपने हमले को जायज ठहराते हुए यूएन के चार्टर जो है उसका आर्टिकल नंबर 51 है, इसमें लिखा हुआ है कि ये किसी भी देश को सेल्फ डिफेंस के लिए हमले की इजाजत देता है। तो ईरान कहता है कि भाई हमने तो आर्टिकल नंबर 51 के तहत ही अपने आप को सेल्फ डिफेंस किया है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं इजराइल और ईरान के हम लोग अगर डिफेंस सिस्टम की बात करें तो इजराइल के पास में छह लाख सत्तर हजार की सेना है, जबकि ईरान के पास में ग्यारह लाख अस्सी हजार की सेना है। दो लाख करोड़ जो है वो डिफेंस बजट है इजराइल का, जबकि ईरान का केवल तिरासी हजार करोड़ है। मतलब इजराइल जो है वो भर भर के अपने डिफेंस बजट के अंदर ऐड करता है। टैंक जो है वो तेरह सत्तर है इजराइल के पास में, यहाँ पर एज है किसके पास में, ईरान के पास में। जहाज है चौसठ इजराइल के पास में, एक सौ एक जो है वो जहाज किसके पास में है, वो नेवल फ्लीट किसके पास में है, ईरान के पास में। 612 एयरक्राफ्ट हैं। और सबसे पहले मैं आप लोग को बताऊँ कि एयरक्राफ्ट की अगर हम लोग गिनती करें तो एयरक्राफ्ट के अंदर सबसे जबरदस्त यही है एफ थर्टी फाइव। बात करेंगे अब इसके बारे में हम लोग। लेकिन आखिरकार इजराइल जो है वो अपने वेपन्स कहाँ से लेके आता है, सबसे ज्यादा उसका साथ देता है कौन, US, United States of America जो है सिपरी के अकॉर्डिंग सबसे ज्यादा भर भर कर लगभग पैंसठ प्रतिशत जो वेपन्स हैं वो इजराइल के अंदर यूएसए से ही आ रहे हैं। ये कहती है कौन, सिपरी की ये रिपोर्ट कहती है। तो लगभग 69 परसेंट जो है वो इजरायली आर्म्स इंपोर्ट बिटवीन 2019 टू 2023, दो हज़ार उन्नीस से लेकर 2023 के बीच में लगभग 70 प्रतिशत के आसपास जो वेपन्स कहाँ पर पहुँचे हैं, इजराइल के अंदर पहुँचे हैं, वो बेसिकली यूएसए से ही इंपोर्ट किए गए हैं, जिनकी कीमत लगभग 3.8 बिलियन डॉलर के आसपास में है।
बहुत बड़ा नंबर ये है और इसी के आधार पर वो एज भी हासिल करता है। यूएस के बाद में इटली जो है, यूएस के बाद में जर्मनी जो है वो हथियार सप्लाई करता है इसराइल के अंदर, उसके बाद में इटली का नंबर आता है। तो ये जो है वो बेसिकली क्या कर रहे हैं, हथियार सप्लाई कर रहे हैं। अब यहाँ पर ये एक जो है एयरक्राफ्ट आप लोग देख रहे हैं, इस एयरक्राफ्ट का नाम है F thirty five. F thirty five जो है वो केवल और केवल किसके पास में, इसराइल के पास में। यूएसए ने निर्मित किया है, यूएसए के पास में तो होगा ही। यूएसए का सबसे बेहतरीन जो प्लेन है, एयरक्राफ्ट है, वो एफ थर्टी फाइव ही है। और एफ थर्टी फाइव जो है वो अगर यूएसए के बाद में किसके पास में है, इसराइल के पास में, यानी किसके पास में है, तो वो इसराइल ही है। ये एकमात्र ऐसा एक प्लेन है, एयरक्राफ्ट है, जिसकी मदद से ईरान ने जो हमले किए थे, इनमें से लगभग लगभग 99% जो हमले थे उसको नेस्त नाबूद किया था, समाप्त किया था, इंटरसेप्ट किया था वो एफ थर्टी फाइव। मतलब जिस वक्त हम लोग अपनी गहरी नींदों के अंदर थे, लगभग सुबह के 2-3 बजे के आसपास, उस समय ही ये एफ थर्टी फाइव जो है वो इसराइल के आसमान के अंदर उड़ रहा था, सीरिया और जॉर्डन के ऊपर उड़ रहा था और ईरान की जितनी भी मिसाइलें आ रही थी उनको नेस्तनाबूद कर रहा था, वो उनको खत्म कर रहा था। बहुत जबरदस्त ये एयरक्राफ्ट है। यहां पर आप लोग देख सकते हैं कि दूसरा उनके पास में वेपन है आयरन डोम। आयरन डोम जो है वो बेसिकली एक मिसाइल लॉन्चर होता है जिसके अंदर लगभग एक बार में 12 से 20 मिसाइलें जो है वो लॉन्च हो सकती हैं। इसकी जो रेंज होती है वो 4 किलोमीटर से लेकर 70 किलोमीटर, मतलब मान लीजिए कि अगर आयरन डोम यहां पर लगा हुआ है तो इससे 4 किलोमीटर, 4 किलोमीटर के अंदर ये किसी भी मिसाइल को टारगेट कर, कर सकता है और 70 किलोमीटर तक वो टारगेट कर सकता है। मतलब इसकी रेंज जो है वो 70 किलोमीटर तक है। तो आयरन डोम जो है वो अभी सबसे कारगर साबित हो रहा है। लेकिन अगर 70 किलोमीटर से ऊपर की रेंज के अंदर अगर किसी मिसाइल, मिसाइल को इंटरसेप्ट करना है तो फिर उसके पास में, इसराइल के पास में एरो सिस्टम भी है। यहां पर आप लोग एक ड्रोन देख सकते हैं। ये ड्रोन जो है वो एमाइट किस्म का है, एमाइट इसका नाम है। ये भी यूएसए ने ही इसराइल को दिया है। जब गाजा के ऊपर अटैक हुआ था, हमास को जब टारगेट किया गया था, तो इन्हीं ड्रोन्स का इस्तेमाल किया गया था। बड़े सटीक हैं और इतना एक्यूरेट हैं कि जहां पर भी, अभी आप लोग को पता होगा कि हमास का जो चीफ है उसके लड़के को मारा गया था, उसके अंदर इसी ड्रोन का जो है वो इस्तेमाल किया गया था। उसके बाद में ये जो बॉम्ब शेल्स आप लोग देख सकते हैं, 3 लाख जो बॉम्ब शेल्स हैं वो यूएसए ने इसराइल को दिए थे और 155 mm ये जो बॉम्ब शेल्स हैं ये इसराइल के पास में पहुंचे और इसी की मदद से उसने हमास के ऊपर जो है अटैक किया था। जर्मनी ने भी लगभग 30% के आसपास, जर्मनी ने जो है वो लगभग 30% के आसपास यहां पर क्या किया है, एक्सपोर्ट किया है इसराइल के अंदर। मतलब accounting for 30% of import between, मतलब इसराइल ने लगभग 30% जो है इंपोर्ट किया है, कहां से, जर्मनी से इंपोर्ट किया है 2019 से 2023 के बीच में, ओके, जिसके अंदर एयर डिफेंस सिस्टम शामिल है और कम्युनिकेशन इक्विपमेंट जो है वो शामिल है। जर्मनी के अलावा इटली जो है वहां से भी 0.9% जो है वो बेसिकली इसराइल के अंदर एक्सपोर्ट करता है इटली, है ना।
ठीक है, यानी कि एक्सपोर्ट नहीं, इजराइल जो है इजराइल से वो इंपोर्ट कर रहा है 0.9 परसेंट, जबकि Italy is the third biggest arm exporter है किसके लिए, इजराइल के लिए 2019 से 2023 के बीच में, ठीक है। वो हेलीकॉप्टर और नेवल जो आर्टिलरीज है उसको क्या करता है, इजराइल के अंदर भिजवाता है। ये भी बड़ा एक ह्यूज नंबर है। इसके बाद में यूके और कनाडा जो है वो भी किसको, इजराइल को हेल्प कर रहे हैं। लेकिन आप लोग एक चीज सोच रहे होंगे कि आखिरकार ये देश इजराइल की इतनी हेल्प क्यों कर रहे हैं, क्योंकि ये एक ऐसा देश है जो कि अभी हाल ही के अंदर, जैसे हम लोग कहें कि 1967 के अंदर जो सिक्स डे वॉर हुआ था उसके बाद में तो अस्तित्व के अंदर आया था, लेकिन अभी नया नवेला जो दे, देश है वो अभी अस्तित्व में आया है और ये सभी लोग उसकी हेल्प कर रहे हैं। इन सब लोगों को पता है कि इजराइल की जो टेक्नोलॉजी है वो बहुत जबरदस्त है, है ना, और कल को ये देश जो है वो हमको भी कहीं ना कहीं नुकसान पहुंचा सकता है, इसलिए ये इसको क्या कर रहे हैं, हेल्प कर रहे हैं। और हो सकता है ये भी इसका एक कारण हो सकता है कि इजराइल जो है इसको कहीं ना कहीं युद्धों के अंदर उलझा के रखे ताकि इसकी जो क्षमता है वो बनी रहे। कहते हैं कि जो इंसान ज्यादा गुस्सा करता है, ज्यादा एक्साइटेड रहता है, गुस्सा करता है, उसके गुस्से का पावर जो है कहीं पर अगर दूसरी जगह यूज किया जाए तो यूटिलाइज हो सकता है। वैसे ही इजराइल जो है इसका यूज ये डेवलप्ड नेशंस कर सकते हैं। आप लोग को पता है कि ईरान के अंदर न्यूक्लियर साइट्स हैं, इजराइल जो है वो अब उसको टारगेट करने वाला है। अगर हम लोग आज वर्तमान की स्थिति देखें तो इजराइल जो है वो ईरान के न्यूक्लियर पावर प्लांट जो है उनको टारगेट करने के लिए बना हुआ है। जल्द ही हो सकता है कि आपको एक दूसरी खबर देखने को मिले कि ईरान ने वापस से हमला किया है इजराइल के ऊपर और इजराइल ने इस बार जबरदस्त हमला किया है ईरान के ऊपर, जिसके तहत न्यूक्लियर पावर प्लांट जो है, न्यूक्लियर साइट जो है, इनको टारगेट किया गया है। तो हो सकता है कि जल्द ही जो है वो आप लोगों को एक दूसरी खबर जो है वो भी आप लोगों को कहीं ना कहीं देखने को मिल जाए। चलिए, लेकिन बात यह है कि आखिरकार इजराइल अटैक क्यों नहीं कर रहा है? तो इजराइल के ऊपर कहीं ना कहीं यूएसए का दबाव है कि यूएसए ये चाहता है कि भैया रुक जाइए थोड़े दिन, हम लोग मिलकर जो है फिर वो ईरान से निपटेंगे। या फिर ये ये भी चाहते हैं कि अगर एक बार इजराइल ने शुरू कर दिया है तो वो फिर ईरान को खत्म करके ही जो है वो मानेगा। और हो सकता है कि आज या कल के अंदर आप लोगों को न्यूज भी मिल जाए कि इजराइल जो है वो पूरी तरीके से तैयार हो चुका है कि अब वो ईरान को टारगेट करने पर बना हुआ है। लेकिन एक बात कंसर्न ये है कि अगर आज इजराइल जो है वो ईरान को टारगेट करता है तो वो कहां कहां टारगेट करेगा। पहला, सबसे पहला टारगेट करेगा कि ईरान के जो न्यूक्लियर पावर प्लांट है वहां पर वो टारगेट करेगा। दूसरा, ईरान के इजराइल जो है उसके पास में नेवल पनडुब्बियां जो है वो बहुत जबरदस्त है, जबकि ईरान के अंदर ऐसा नहीं है। ईरान की सबसे वीकेस्ट पावर जो है उसकी नेवी है, उसकी एयरफोर्स है, उसके पास में इतना विकसित जो है एयर वेपन्स नहीं है। इसीलिए अगर इजराइल अटैक करता है तो पनडुब्बी की मदद से भी जो है वो क्या कर सकता है, वो रेड सी के अंदर जाकर किसके ऊपर, ईरान के ऊपर अटैक कर सकता है। इसके बाद में ईरान इजराइल जो है वो अपनी इंटेलिजेंस एजेंसी मोसाद का भी प्रयोग कर सकता है और ईरान के अंदर घुसकर बहुत से बड़े जो लीडर्स हैं इनको भी मौत की घाट उतार सकता है। तो इजराइल जो है वो बड़ा खतरनाक कंट्री है। हो सकता है कि आगे आने वाले समय में आपको न्यूज मिले कि ईरान के ऊपर अटैक हो चुका है और इजराइल के द्वारा यह अटैक किया गया है। लेकिन इजराइल का जो आयरन डोम सिस्टम है वो बड़ा जबरदस्त है, वो पूरी तरीके से कवर किया हुआ है। जैसे भारत के अंदर एस फोर हंड्रेड है जो कि हमने रशिया से इंपोर्ट किया है, वैसे ही इजराइल के पास में एक खुद का जो सिस्टम है डेवलप किया हुआ, यूएसए की मदद से है वैसे तो, लेकिन उसका नाम है आयरन डोम। तो आयरन डोम बेसिकली उसने अपनी जो बाउंड्री है उसके ऊपर तैनात कर रखा है कि अगर चारों तरफ से चौतरफा भी हमला होता है तो वो आयरन डोम की मदद से उसको क्या कर सकता है, कहीं ना कहीं खत्म कर सकता है। और पहले किया भी है, अभी जो ईरान ने अटैक किए हैं उसमें से 99% अटैक जो है उसको क्या कर दिया है, खत्म कर दिया है। तो आप लोगों को जल्दी जो है वो खबर देखने को मिलेगी कि हम लोग जो है वो वर्ल्ड वॉर थ्री के दौर के अंदर जी रहे हैं। ठीक है, चलिए लेक्चर कैसा लगा मुझे आप लोग कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। आगे से आप लोगों के लिए करंट अफेयर के यूँ ही बेहतरीन लेक्चर जो है वो आप लोगों को मिलते रहेंगे। मिलते हैं आप लोगों से, चैनल के ऊपर नए हैं तो जरूर आप लोग सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि इन लेक्चर्स को आप लोगों तक पहुंचाने के अंदर बहुत मेहनत जो है वो लगती है। आप लोग एक बार जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, चैनल के ऊपर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा। मिलते हैं आप लोगों से अगले सेशन में, तब तक धन्यवाद, थैंक यू, जय हिंद।